Hey guys, welcome back to my YouTube channel the Vogue mode. जैसा कि मानसून सीज़न आ चुका है और बारिश में पकौड़े खाने का मज़ा ही कुछ अलग होता है, तो चलिए हम बनाते हैं फटाफट से बेसन के पकौड़े। ये डाला है हमने बेसन, उसमें डाली है थोड़ी सी हींग। आप इसमें थोड़ा चावल का आटा भी डाल सकते हैं, उससे पकौड़े बहुत क्रिस्पी से बनते हैं। और ये डाला है इसमें हमने लाल मिर्च पाउडर, अगर आप अवॉइड करना चाहें तो टोटली करें, आप ग्रीन चिली का यूज़ कर लीजिए उसकी जगह पे। और उसके बाद हमने डाली है थोड़ी सी हल्दी पाउडर, उससे कलर बहुत अच्छा आता है पकौड़ा का। और फिर हमने डाला है ये धनिया पाउडर, और साथ ही बगल में काट के रखा हुआ है हरी मिर्च, धनिया और ये अजवाइन और नमक मिलाकर इसको आमचूर पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देन थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसको मिक्स करते रहेंगे। आप दो चार मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए भी रख सकते हैं। देखिए थोड़ा पानी डालेंगे इसलिए क्योंकि अगर एक साथ ज़्यादा डाल देंगे ना तो बैटर बहुत अपना ढीला हो जाएगा और मैरिनेट अच्छे से नहीं होगा। ये हमने डाली है गोभी, इसमें अच्छे से लपेट लिया है बेसन। और अब एक एक करके हम गोभी डालना स्टार्ट करते हैं। तेल पहले से ही गर्म कर लिया था। ध्यान रहे कि जो फ्लेम है वो मीडियम रहनी चाहिए, अगर बहुत हाई होगी तो जल जाएगा और अंदर से वो पकेंगे भी नहीं पकौड़े, कच्चे रह जाएंगे। और अगर लो रहेगी तो ये तेल पी लेंगे। तो ये देखिए गोभी हमारी पकना स्टार्ट हो गई है और हम इसको थोड़ा सा चलाते रहेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए हमारी गोभी तैयार हो गई है। गोभी के पकौड़े तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और इस बात का ध्यान रखिए बहुत बड़ी-बड़ी गोभी मत काटिएगा, क्योंकि बहुत बड़ी गोभी होने से भी वो कच्ची रह जाती है। इसलिए आप छोटा-छोटा फूल उसका लीजिए और आराम से मैरिनेट करके उसको पका लीजिए। बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता पकने में। और एक टिश्यू पर निकाल लीजिए। ये देखिए हमने इसमें डाला है आलू के पकौड़े। आप आलू को जैसे मैं, मैंने तीन चार तरह से कट करके डाला हुआ है। अब ये चिप्स के साइज़ में कट किया हुआ है और ये मैंने लंबा लंबा कट किया है, वेजेस पोटैटो वेजेस जैसे बनाते हैं। और ये मैंने क्यूब ब्लॉक्स में कट किया हुआ है, ट्रायंगल शेप में। आप जैसा चाहें वैसा आप इसे कट करके बना सकते हैं। बस इतना ध्यान रखिए अगर बहुत मोटा होगा तो उसको पकने में टाइम लगेगा, अदरवाइज़ अंदर से कच्ची रह जानी है। तो ये हमारी आलू की पकौड़ियाँ भी बनकर रेडी हो गई हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया सुनहरी सी हमारी आलू की पकौड़ियाँ रेडी हैं और इसको देख के ही मुंह में पानी आ रहा है। आप इसमें चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। और ये मैंने डाला है इसमें पनीर, और दे ध्यान से डालिएगा। देखिए मेरी एक उंगली इंडेक्स फिंगर जो है वो जल गई है क्योंकि डालते ही तेल छिटक के हाथ में आ गया था।
तो बी केयरफुल। और ये हमारी पनीर की पकौड़ियाँ तैयार हो गई हैं। पनीर को भी ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा बड़ा या बहुत ज़्यादा छोटा नहीं काटिएगा। और ये हमारी गर्मा गर्म सी पनीर की पकौड़ी भी रेडी हो गई हैं। और ये डाला है लास्ट में मैंने प्याज, क्योंकि जितना भी बेसन बना था प्याज की भजिया बनती है तो उसको बहुत ज़्यादा बेसन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो ये मैंने सारा मिक्स किया और एक साथ प्याज डाल दिया स्लाइसेस में कट करके। और ये देखिए हमारी भजिया प्याज की तैयार हो गई है। और प्याज की पकौड़ियों को पकाने के लिए आप फ्लेम हाई कर सकते हैं, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है पकने के लिए और कच्चा भी नहीं रहता। और ये हमारी ग्रीन चटनी, अगर आप इसका भी लिंक चाहते हैं तो ज़रूर से बताइएगा। ये हमारी पकौड़ियाँ तैयार हैं। Thanks for watching.